आज ashok धम्म विजयदशमी या डॉक्टर बोधिसत्व Ambedkar धम्म विजयदशमी या समण धम्म विजयदशमी, समणों की विजयदशमी या जो हमारा पुराना उत्सव है जिसको हम दस हरा बोलते हैं, यानी दस बुराइयों का हरण करना, उनको ख़त्म करना और उन पर विजय प्राप्त करना, पुरानी परंपरा है। और ये दुनिया में, पूरे भारत में खूब धूमधाम से, बहुत नामों से, बहुत तरह से मनाया जाता है। जैसा बताया जाता है वो ऐसा नहीं है। इसकी हमने बार बार बात की। आज पूरे दिन हम सुबह छः, पौने छः बजे से बैठे हुए हैं और ग्यारह बजे तक हमने विजयदशमी खूब अच्छी तरह से यहाँ मनाई है। यहाँ पोर्टल पे पूरे समय सभी लोगों ने इतनी सारी बातें की, इतने सारे लोग आए, सारे देश के और देश के बाहर के जितने भी हमारे स्पोक हैं सभी ने अपने अपने विचार रखे और अपने अपने एक्सपीरियंसेस रखे और सभी के अनुभव बड़े कमाल के और बड़े उत्साहवर्धन करने वाले और खून बढ़ाने वाले थे। अगर सबने सुने हैं तो सब जानते हैं और बाकी धीरे धीरे करके वो आ भी जाएंगे। विजयदशमी के अंदर जो कथा चलती है, उस कथा में जो हमें सिखाई जाती है और हमारे दिमाग में डाली जाती है, उस कथा का कोई इतिहास वगैरह तो है नहीं, पर उसमें एक बात बताई जाती है कि अगर रावण को मारना है तो उसकी नाभि में तीर आपको मारना पड़ेगा। यानी कि रावण की जो जान है उसकी नाभि में है। नाभि मतलब जो उसके पेट के अंदर जो मांस है, एक नाल आती है, मांस है, एक नली आती है पेट के अंदर, गर्भ के अंदर, जिससे वो भोजन लेता है, उस नली पे, उस केंद्र पे वार करना है, उसको ख़त्म करना है नाभि को, तब जाके वो मरेगा। पाली के अंदर जो राव है, राव का मतलब बेचैनी होती है, परेशानी होती है, और जो राम है वो एक तरह से बुद्ध का ही नाम है, जो रमन रमते थे, जो साधना करते थे, तप करते थे, और ऐसे बिहार में हजारों राम हैं उनके बाद में, हजारों, और आज भी पूरे देश में करोड़ों राम हैं, चारों तरफ राम ही राम, यानी रमने वाले लोग बिखरे पड़े हैं। तो ये जो नाभि में मारने का जो संकेत है या केंद्र है, ये किसने बताया? ये भी बुद्ध ने बताया। बुराइयों को अगर ख़त्म करना हो, बेचैनी को अगर ख़त्म करना हो, राव को अगर ख़त्म करना हो, रावण को अगर ख़त्म करना हो, अपने अंदर की छटपटाहट को ख़त्म करना हो, तो आपको उसका जो ओरिजिन है उसको वार करना पड़ेगा, उसको ख़त्म करना पड़ेगा, तो उसको ख़त्म किया जा सकता है। बुद्ध ने जो बातें बताई हैं उनमें संघं शरणं गच्छामि तो है ही, पर उसमें अत्त शरणं गच्छामि भी है, यानी अत्त अध्ययन, खुद के अध्ययन के बारे में है, जो बुद्ध ने खुद अपने ऊपर अध्ययन किया। दो बातें बुद्ध की होती हैं, एक सामूहिक रूप से और एक इंडिविजुअल रूप से अपने आप को शुद्ध करने वाली। हम कई बार मिक्स कर जाते हैं तो गड़बड़ कर जाते हैं। यहाँ अपने आप को शुद्ध करने के बारे में जो बुद्ध ने बताया और जो एक्सपेरिमेंट किया अपने ऊपर, उन्होंने ये जाना कि हमारे अंदर जो चीज़ें आती हैं वो चार प्रकार से आती हैं। एक आती है जो हम खाना खाते हैं, उस खाने से हमारे अंदर व्यवहार बनता है। एक जो वातावरण चारों तरफ होता है वो किसी भी तरह का है, चाहे वो बातचीत का है, चाहे कपड़े पहनने का है, चाहे आचार व्यवहार का है, बोलचाल का है, रहन सहन का है, उससे हमारा व्यवहार बनता है, हमारा मन बनता है। और एक जो हम दुनिया भर की चीज़ें अपने मन में लेके आते हैं और फिर उसमें हम एनालिसिस करते हैं और एनालिसिस करने के बाद को अपने माइंड के अंदर स्थायी करके जमा लेते हैं, उसको संज्ञा बोला गया है। संज्ञा मतलब संज्ञा, मतलब मेमोरी, मतलब नाउन। एक उससे हमारा व्यवहार बनता है। जब भी कोई बात आती है हम अपनी पुरानी मेमोरी के हिसाब से देखते हैं कि ये आदमी अच्छा है या ख़राब है, ये कार अच्छी है या ख़राब है, या ये रूप रंग अच्छा है या ख़राब है, या ये भोजन अच्छा है या ख़राब है। उससे हमारी धारणा बनती है कि हमें कैसा व्यवहार करना है। पर जो चौथे प्रकार का है वो नाभि है। वो नाभि इसलिए है क्योंकि जब बच्चा माँ के पेट में बनता है तो उसको कौन बताता है कि उसको माँ के पेट में करवट लेनी है, वो चुपचाप नहीं पड़ा रहता। उसको कौन बताता है कि माँ के पेट में उसको घूंसे मारने हैं, या उसको कौन बताता है कि माँ के पेट से बाहर आने के बाद में सबसे पहले उसे अपना भोजन ढूंढना है। उसको कौन बताता है कि जब वो ज़मीन पे गिरे तो अपना सर को ऊपर उठा ले। कोई भी बच्चा अगर ज़मीन पे गिरता है तो गिरने से पहले अपने सर को वो उठा लेता है। कौन बताता है कि अगर वो ज़मीन पे गिरे या लुढ़के तो हाथ पैर सबसे पहले आगे आने हैं। कौन उसको बताता है कि कौन सी बात उसके लिए रोने वाली है और कौन सी बात उसके लिए हंसने वाली है। माँ की गोद में आता है तो उसका स्पर्श, उसकी स्मेल उसको एक सुरक्षा दे, एक सुरक्षा देती है, एक सुख देती है, और अनजान की गोद में जाता है तो उसकी स्मेल उसको परेशानी देती है। ये जो बच्चे के अंदर जो मन आता है ये नाभि है, ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलता है। इसका एक साइंस उन्होंने बताया है अभिधम्म में, यहाँ बताने का समय नहीं है, उसका कोई फायदा भी नहीं है। पर अगर दुखों को ख़त्म करना हो, अगर बेचैनी को ख़त्म करना हो, अगर पाप कर्मों को ख़त्म करना हो, तो व्यक्ति जो बाहर से आता है उसको ना ले, उसको ख़त्म करे, और जो उसे एटमॉस्फेयर से मिलता है उसको ना ग्रहण करे, उसको ऐसा कैसा छोड़ दे, और जो उसकी नाभि में है उसको धीरे धीरे ख़त्म करे और जड़ से ख़त्म करे, तब मुक्त होता है। यही बुद्ध ने अपने उद्गार में, पहले उद्गार मतलब जो सीखने के तुरंत बाद उनके पेट से और मुंह से शब्द निकले जिनको उदान बोलते हैं, उसमें उन्होंने पहली गाथा में कहा। हम बुद्ध को नहीं पढ़ा रहे हैं और ना ही हम आपको ये बता रहे हैं कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना है, क्योंकि समण संघ धम्म नहीं पढ़ाता, समण संघ किसी भी महापुरुष का कोई मत नहीं पढ़ाता और सारे महापुरुषों को मानता है और सारे मतों को मानता है, सारे समण संघ जो संत हैं उनकी बात मानता है और संत समागम भी करने जा रहा है। इस बात को बताने का उद्देश्य इतना है कि समाज के अंदर एक उथल पुथल मची हुई है और वो उथल पुथल आगे आने वाले समय में सारे समणों का भविष्य तय करेगी। हम भारत में रहते हैं और भारत में जहाँ से निर्णय होते हैं वो पार्लियामेंट है और पार्लियामेंट का चौबीस में चुनाव है। हम राजनीतिक नहीं हैं, हम राजनीतिक बात सिर्फ इसलिए करते हैं ताकि विश्लेषण कर सकें, पर हम उसमें कोई डिसीजन नहीं करते क्योंकि हम, हमारा राजनीति से कोई संबंध नहीं है। पर हमारा सुख और हमारा विकास और हमारी जो सुरक्षा है वो तीनों चीज़ समण संघ का ऑब्जेक्ट है, वो उद्देश्य है। तो हमारा सुख और हमारा विकास और हमारी सुरक्षा इस बात में निहित है कि हम कितने इकट्ठे होते हैं और कितनी जल्दी इकट्ठे होते हैं और कितनी जल्दी हम अपने संघ का वाइडनेस करते हैं, बढ़ाते हैं इसको और मजबूत करते हैं। यहाँ जो रुकावटें आ रही हैं उसके लिए ये कहानी मैंने आपको बताई है कि रुकावटें कहाँ कहाँ आ रही हैं और कैसी कैसी आ रही हैं और वो कौन से केंद्र हैं जो हमें फोड़ने हैं, वो कौन से केंद्र हैं जिन पे हमें विजय प्राप्त करनी है और वो कौन से सेंटर हैं और कौन सी नाभियां हैं जो हमें तोड़नी है आगे आने वाले समय में। क्योंकि जब तक हम नाभि नहीं तोड़ेंगे ये हमें परेशानी होती रहेगी। नाभि तोड़ने के सारे दस रूल, सारे दस हरा समण संघ के दस गोल्डन नियम में पहले ही आ चुके हैं। बस पहचान करनी है कि कौन-कौन उस दायरे में आ रहा है और कौन-कौन उन नियमों के अगेंस्ट में पूरे समाज के अंदर काम कर रहा है और उसको कैसे फोड़ना है, कैसे ख़त्म करना है, कैसे मनाना है, कैसे उसको शांत करना है और कैसे उसको समझाना है, सभी तरह से बात करनी है। तो क्या हो रहा है समाज के अंदर, समणों के अंदर क्या हो रहा है? समणों के अंदर कुछ जानकार लोग आए। पहले जो समणों के अंदर आप कह सकते हैं कि जो हमारे बड़े-बड़े महापुरुष थे, जैसे बुद्ध जैसे महापुरुष थे, उन्होंने अपनी पूरी मेहनत की, संघ बनाए, नियम बनाए, उससे हम 1400-1500 साल, 2000 साल हम बड़े आराम से जिए, कोई समस्या नहीं आई, क्योंकि ashok जैसे सम्राट आए जो संघ पर आधारित नियम बनाए, उन्होंने संविधान के आधार पर देश चलाया और बहुत मजबूत महाभारत बना के दिया। पर बनता रहता, टूटता रहता, ये प्रकृति का नियम है, वो चला गया। उसके बाद में फिर सारे संत आए, संतों ने कोशिश की, पर संत अलग-अलग छोटे-छोटे पॉकेट में आए, छोटे-छोटे जगह आए, पर जितना लोगों का उद्धार कर सकते थे अपनी वाणी से, अपनी समझ से किया उन्होंने। जो लोग संतों की बात मान के गए वो खुश हो गए, सुखी हो गए, जितने हो सकते थे। होल तो नहीं हुए, सारे तो नहीं हुए, पर जितना हो सकते थे। संत चले गए, फिर स्थिति खराब हो गई, तो फिर बोधिसत्व आए, बोधिसत्व बाबा साहब Ambedkar आए, और वो जितना कर सकते थे, एक व्यक्ति से जितनी उम्मीद है और जो समाज ने साथ दिया, जो समणों ने साथ दिया, उसके हिसाब से वो काम हुआ। और एक संविधान जैसा पुराना आदेश जो हमारा समण संघ का संविधान था, वो हमें फिर दोबारा से मिल गया और उससे हम थोड़े बहुत सुख की कंडीशन में आए, पर पूरा वो लागू नहीं हुआ, ना लागू होने दिया। और होने भी क्यों देंगे, क्योंकि बाबा साहब ने तो साफ कहा था कि संविधान अच्छा है अगर लोग अच्छे हैं, और संविधान खराब है अगर लोग खराब हैं। तो संविधान अगर सारा नहीं इस्तेमाल होता है तो आप समझ सकते हैं कि लोग कैसे हैं।
फिर उसके बाद में मान्यवर साहब आए। पर बाबा साहब आए तो दूसरे बाबा साहब नहीं आने वाले हैं, क्योंकि बाबा साहब अगर आए हैं तो उस आइडियोलॉजी को काउंटर करने के लिए दूसरे लोग भी तो तैयार हैं। वो भी तो बाबा साहब के विरुद्ध में या उनकी विचारधारा के विरुद्ध में या उनके काम के विरुद्ध में तैयारी करते हैं तो काउंटर कर देते हैं। तो क्रांति प्रतिक्रांति चलती रहती हैं, यानी आप कुछ करके लाए, सामने वाले ने उसका इलाज कर दिया, सामने वाला कुछ लेके आया, आपने उसका इलाज कर दिया, ये चलता रहता है, ये युद्ध होता है, चलता रहता है। इसका ना अच्छा मानना है ना बुरा मानना है, ना इसके पीछे दौड़ना है। तो बाबा साहब जो लेके आए वहाँ तक हमें पहुँचाया, उसके बाद में वो रणनीति नहीं काम करती। अगर वो रणनीति काम करती होती तो हमारे सारे अधिकार बच गए होते और बढ़ गए होते, वो काउंटर हो गई, प्रतिक्रांति में चली गई। तो मान्यवर साहब आए, मान्य साहब मान्यवर साहब जितनी समझ, जितनी सोच और जितनी महत्व वो कर सकते थे कि उसके परिणाम छोटे से पॉकेट में आए, पूरे देश में नहीं आए, परिणाम छोटे से पॉकेट में आए और जागृति पूरे देश में जाने लगी। अच्छा किया तो यहाँ से हमें नुकसान होना शुरू हुआ। नुकसान इसलिए होना शुरू हुआ कि मान्यवर Kanshiram साहब ने जो जागृति फैलाई और जो काम किया, तो उनके साथ जो काम करने वाले सहयोगी थे, क्योंकि अभी की बात है तीस चालीस पचास साल भी उनको एक्सपायर हुए भी कितने हुए हैं, 2006 में वो एक्सपायर हुए थे, कोई ज़्यादा कोई ज़्यादा समय हुआ नहीं है। तो जो क्रांति जो उनके साथ में लोग लगे और जिन्होंने उनसे काम सीखा, उनकी आंख बंद होने से पहले पहले ही वो लोग बिखरने लगे और टूटने लगे। और हर व्यक्ति एक सपना लेकर टूटा कि वो Kanshiram साहब से, मान्यवर Kanshiram साहब से बड़ा बनेगा या वैसा बनेगा। यानी हर व्यक्ति साहब Kanshiram बनने के लिए उन्हीं के पैटर्न पे, उन्हीं के तरीके पे चलने लगा। ये ऐसा होता है, ऐसा इसलिए होता है कि जब भी कोई संत या जब भी कोई काम करता है और कोई आइडियोलॉजी आती है और वो सफल हो जाती है, तो बाकी लोग उसको कॉपी करते हैं ये सोच के कि ये अभी भी काम करेगी। पर अगर ऐसा होता तो बाबा साहब Ambedkar के जो काम करने का तरीका था उसी काम के आधार पर हम आगे बढ़ते और वो काम करता, पर वो नहीं करता। तो साहब Kanshiram के पैटर्न में जितना काम करना था उतना काम कर दिया। अगर वही पैटर्न काम करता होता तो आज स्थिति खराब ना होती। तो आज स्थिति, चाहे भले ही उन्होंने राजनीतिक काम किया, तो राजनीतिक काम भी पूरे देश में उनका फैल चुका होता और उसके परिणाम आते, पर ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि क्रांति प्रति क्रांति चलती रहती हैं। पर इसका एहसास हमें क्यों नहीं होता और कौन इसका एहसास नहीं होने देता? जो चेले चपाटे किसी प्रमुख व्यक्ति के साथ में काम करते हैं, उसकी विचारधारा के साथ में, वो ये मानने को तैयार नहीं होते कि वो असफल होंगे और उनकी सफलता का होने का कोई कोई दूर दूर तक संकेत नहीं है। वो ये मानने को तैयार नहीं होते कि उनमें दम नहीं है। वो ये मानने को तैयार नहीं होते कि वो उसी आइडियोलॉजी को घसीट रहे हैं या लेके आ रहे हैं जो आइडियोलॉजी के परिणाम आ चुके हैं और दोबारा परिणाम नहीं आते। जैसे काठ की हांडी दोबारा नहीं चढ़ती, वैसे ही जो संघर्ष होते हैं, उन संघर्षों में एक जो युद्ध का तरीका होता है वो दोबारा कारगर नहीं होता। अगर ऐसा होता तो जो अकबर के ज़माने की तोप थी वो आज भी काम करती, पर वो तोप काम नहीं करती। अब तो जो बफोर्स है वो भी काम नहीं करती। हर साल नए नए फाइटर जहाज आ जाते हैं, हर साल नई नई पनडुब्बी आ जाती हैं, हर साल नई नई टेक्निक आ जाती है युद्ध की, और नए नए छदम छदम चीज़ें बननी शुरू हो जाती हैं, मारक मारक चीज़ें बननी शुरू हो जाती हैं, और मिसाइलें बढ़ती जा रही हैं, इंटर इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइलें हो गई हैं, ऑटोमेटिक मिसाइलें हो गई हैं। तो पुरानी चीज़ों से काम नहीं चलता। ये नियम है युद्ध का, ये नियम है संघर्ष का। पर हमारे जो साहब Kanshiram जी के साथ में लोगों ने काम सीखा, एक तो वो इकट्ठे नहीं हुए, अगर वो सारे भी इकट्ठे रहते तो भी बात बन जाती, क्योंकि आपने फोर्स जैसे भी आपके पास पटाखे थे, जैसे तमंचे थे, जो भी आइडियोलॉजी थी, अगर वो इकट्ठी भी रहती तो कम से कम संघ स्थापित रहता। तो संघ स्थापित रहता तो उस आइडियोलॉजी को बचा लेता, या उसमें कुछ थोड़ा हल्का बहुत मॉडिफिकेशन करके उस पर काम कर लेता तो चल जाता काम। पर सारे ना केवल अलग अलग हुए, पर एक दूसरे के विरुद्ध भी हो गए। और विरुद्ध होने में वो क्या कर रहे हैं उसको समझ लो आप, तो आपको समझ में आ जाएगा कि हमें तीर कहाँ चलाना है और समर संघ के जो दस गोल्डन नियम हैं वो कहाँ काम करते हैं। हर व्यक्ति अलग अलग अपने तरीके से बढ़ रहा है। थोड़ा सा मान्यवर साहब Kanshiram जी का फार्मूला लगा देता है, चंदा इकट्ठा करने वाला या वो कैडर वाला, और बाकी फार्मूला उसका जो पर्सनल है, जो वो अपना बाथरूम में नहाते समय सोचता है, बनाता है, उसको लगा देता है। कहीं किसी संघ वंग से वेरीफाई तो कराता नहीं, किसी लोगों के पास जाके कहता तो नहीं कि मेरा ये प्रस्ताव है, जरा इस पर बहस कर लेते हैं, या समाज में लेके नहीं आता कि मैं अब ये करने जा रहा हूँ या वो करने जा रहा हूँ तो आओ इस पर बात कर लेते हैं। तो समाज से तो सारे के सारे एक तरह से इस्तेमाल करते हैं, समाज को कभी नहीं बताते कि वो क्या करने जा रहे हैं, क्या नहीं करने जा रहे। तो क्या कर रहे हैं, उनमें जो लोग सीखे उनको एक आदत पड़ गई। हम ये नहीं कह सकते कि वो बेवकूफ़ लोग हैं, हम ये भी नहीं कहेंगे कि वो जागृत लोग नहीं हैं, हम ये भी नहीं कहेंगे कि वो लोग कमज़ोर लोग हैं। वो सशक्त लोग हैं, जागे हुए लोग हैं, जानकार लोग हैं, आप कह सकते हैं कि थोड़े से बुद्धिमान भी हैं, बुद्धिजीवी भी हैं। उनको जो दिक्कत आई, समस्या आई, वो ये आई कि उनको एक आदत पड़ गई। <clears throat> उस आदत को बुद्ध ने राग कहा है, राग, और एक दोष कहा है। यानी राग वो होता है जिसको कहते हैं चाहिए चाहिए चाहिए, मैं इसके बिना नहीं रह सकता। चाहे वो रात को दूध पीने की आदत है, चाहे रात को पानी पीने की आदत है, चाहे रात को शराब पीने की आदत है, चाहे दिन में सिगरेट पीने की आदत है, चाहे दिन में ताज़ा सब्जी ज़्यादा खाने की आदत है, चाहे दो किलो मांस खाने की आदत है, चाहे किसी को बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करने की आदत है, या किसी को बहुत ज़्यादा बन ठन के रह के सजने की आदत है। तो ये आदत अगर कोई लग गई और वो आदत उसकी पूरी नहीं हुई तो उसको बेचैनी होती है, उसको परेशानी होती है। और जो देश है यानी द्वेष है, वो ये है कि इसको क्यों मिला, ये मुझे नहीं चाहिए जो इसको हुआ है, यानी नहीं चाहिए। किसी व्यक्ति को कुछ मिला है तो ये मुझे नहीं चाहिए, ये द्वेष है।
तो आदत ये लगी कि वो जो टुकड़े हुए बामसेफ के और जो मूवमेंट बाबा साहब Ambedkar ने चलाई, क्योंकि बाबा साहब Ambedkar ने कई संस्था बनाई, वो संस्था भी चलती रही और जो टुकड़े हुए वो भी चलते रहे और उनके बहुत सारे टुकड़े हो गए और जगह जगह इतने टुकड़े हो गए कि उनकी संख्या उनतीस लाख हो गई। तो क्या हो रहा है? जिसको ये आदत पड़ गई कि उसको बीच में बैठना है, जिसको ये आदत पड़ गई कि उसको अध्यक्षता का भाषण देना है, जिसको ये आदत पड़ गई कि उसका पंपलेट में पोस्टर नाम होना चाहिए, जिसको ये आदत पड़ गई कि लोग उसको सुने ही सुने, जिसको ये आदत पड़ गई कि दस बार ताली उसके नाम पे बजनी चाहिए, जिसको ये आदत पड़ गई कि उसका पोस्टर होना चाहिए, जिसको ये सपना आ गया कि वो एमपी एमएलए मिनिस्टर बनेगा, जिसको ये सपना आ गया कि उसके चारों तरफ लोग बैठ के उसको गुरुजी, उसको प्रधान जी, उसको फाउंडर मेंबर, उसको संस्थापक अध्यक्ष, उसको पता नहीं क्या क्या कह के नवाजें, जिसको ये आदत पड़ गई कि वो एक कुर्ता पजामा पहनता है और पूरी ज़िंदगी वो कुर्ता पजामा पहन के लोगों में अपनी आइडेंटिटी बनाता है कपड़े की, जिसको ये आदत पड़ गई कि उसको बड़े गाड़ी के अंदर जाना है और उसको दो चार हमेशा चमचे चाहिए चाहिए, जिसको ये आदत पड़ गई कि जो उंगली घुमाने की और बैग हिलाने की और जिसको बाल हिलाने की और जिसको इशारा करने की आदत पड़ गई, ये सारी आदतें राग में आती हैं और दोष में आती हैं। इन आदतों की वजह से वो लोग एक नहीं हो पाएंगे, क्योंकि वो मरना स्वीकार कर सकते हैं पर अपनी आदत छोड़ना स्वीकार नहीं कर सकते। इसलिए वो क्या कर रहे हैं सारे के सारे, वो ताकत लगा रहे हैं। जिनका सपना एमपी एमएलए बनने का है वो 24 में रैलियां, वो उसके लिए मारामारी, वो उसके लिए प्रदर्शन, वो वो उसके लिए पथ संचालन, वो उसके लिए संविधान बचाओ रैली, वो उसके लिए कैडर, वो उसके लिए पैदल यात्रा, वो सब कर रहे हैं। और जिनको राजनीति में नहीं जाना और आगे कुछ उम्मीद है, वो जगह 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 मीटिंग लगा रहे हैं। इससे क्या हो रहा है? इससे हो ये रहा है कि वो लोग बैठ के बात करने को तैयार नहीं है। मतलब आपस में हम ये नहीं कहते कि वो समण संघ से बात करें, क्योंकि समण संघ तो एक ऐसी थाली है जो सबकी है, कोई आओ कोई जाओ कोई खाओ कोई कुछ भी करो। समण संघ जो नियम बामसेफ के नियम थे, जिसके अंदर गैर राजनीतिक, गैर धार्मिक, यानी कि ना धार्मिक होगा ना राजनीतिक होगा ना ही एजिटेशनल होगा, वो तीनों गुण समण संघ के अंदर हैं और लोग उन तीनों गुणों से प्रभावित होकर बामसेफ में गए थे। पर वहाँ मायूसी छाई, क्योंकि जब वो टुकड़े हो गए तो वो राजनीतिक भी हो गए, वो धार्मिक भी हो गए और वो प्रदर्शन भी करते हैं। उससे लोगों का भरोसा टूट गया। पर समण संघ से भरोसा नहीं टूट सकता, क्योंकि दसवां नियम इस बात की गारंटी देता है कि इस बार नहीं टूटेगा भरोसा। इस बार जिसको जाना है, और रास्ते भी खुल के रखे हैं, जिसको राजनीति में जाना है वो संघ छोड़ के जा सकता है, जिसको एजिटेशन करना है वो एजिटेशन वाले ग्रुप में शामिल हो सकता है, जिसको धार्मिक काम करना है, अपनी धार्मिक मान्यता मानता है वो खूब माने। समण संघ सारी समण धार्मिक मान्यता को मानता है और उनके साथ है और उनके महापुरुषों को पूरी मान्यता देता है, क्योंकि सारे महापुरुषों ने संघ बनाने के लिए कहा है। तो वो रास्ते खुले हुए हैं, वो कमियां जो थी वो समण संघ ने दूर कर ली इस बार। इसलिए समण संघ के लिए अच्छा है कि अब भविष्य में कोई समस्या ऐसी आने वाली नहीं है।
समण संघ के अंदर समस्या नहीं आने वाली है, पर बाहर जो समस्या चल रही है उसको समण संघ से, समण संघ को लड़ना है, उसको काउंटर करना है। तो क्या हो रहा है, एक व्यक्ति जो लगातार रैली कर रहा है, बीसवीं, पच्चीसवीं, छब्बीसवीं, तीसवीं, उससे कोई ये पूछता नहीं कि भाई रैली करते क्यों हो। जब पहली रैली में रिजल्ट नहीं आया, दूसरी में नहीं आया, तीसरी में नहीं आया, चौथी में नहीं आया, तो कितने रैलियों का रिकॉर्ड बनाओगे और कौन सी रैली में जाके तुम हमारे लिए फ्रूट लेके आओगे, कौन सी रैली में हमें अधिकार मिलेंगे, कौन सी रैली में हमारा सब कुछ होगा। क्योंकि जैसे जैसे हमारे अधिकार जाते जाते हैं, हमको डरा डरा के बताया जाता है कि अब तुम्हारा ये अधिकार चला गया, इसको बचाना है। पहले कहते थे आरक्षण चला गया, आरक्षण बचाना है, अब कहते हैं संविधान ही चला गया, अब संविधान बचाना है। थोड़ी देर बाद कहेंगे देश ही चला गया, अब देश बचाना है। भाई जब बचा ही नहीं पाते हो, जब संविधान जैसी छोटी सी चीज़ को नहीं बचा पाए, उसको आरक्षण जैसी छोटी चीज़ को नहीं बचा पाए, तो संविधान जैसी बड़ी चीज़ को बचाने की गारंटी कैसे लेते हो? और वो भी अलग-अलग। हर व्यक्ति जितने भी हैं आज के समय, सारे संविधान बचाने की रैली कर रहे हैं। कोई 26 में कर रहा है, कोई 5 में कर रहा है, कोई 1 में कर रहा है, कोई 29 में कर रहा है, कोई 30 में कर रहा है, कोई 32 में कर रहा है, कोई 36 में कर रहा है। पूरे देश के अंदर संविधान बचाओ यात्रा, संविधान बचाओ रैली, संविधान बचाओ गोष्ठी, संविधान बचाओ ये, संविधान बचाओ ये, नया काम मिल गया है चंदा लेने का और आपस में करने का। ये नाभि है, यहाँ पे आपको तीर मारना है। आपको हर जगह ये कहना है कि भाई अलग-अलग रह के जब तुम आरक्षण नहीं बचा पाए, अलग-अलग रह के जब तुम सरकारी डिपार्टमेंट नहीं बचा पाए, अलग-अलग रह के जब तुम धम्म को नहीं बढ़ा बचा पाए, उसको बढ़ा पाए, अलग-अलग रह के जब तुम अपने जो पार्लियामेंट के अधिकार थे, संवैधानिक अधिकार थे, उसको नहीं बचा पाए, अलग-अलग रह के जब तुम्हारी जो छोटी-मोटी नौकरियां लगती थी उनको नहीं बचा पाए, अलग-अलग रह के आप संविधान को कैसे बचाओगे, समझ से परे है। और बात करोगे तो समझ में आ जाएगा, पर वो लोग बात करने नहीं आते। ना तो वो बात करने आते हैं समण संघ से, ना ही समण संघ की बात सुनते हैं, ना ही समण संघ को इनवाइट करते हैं। समण संघ का विरोध तो करते हैं। चलो समण संघ से बात ना करें, ना समण संघ के पास आए, ना समण संघ उनके पास जाए तो उनसे वो उस समय बात करें। हम तो जाते भी हैं तो भी बात नहीं करते और लोगों को बुलाते तो भी नहीं आते। कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशान नहीं है, पर तुम आपस में तो बात करो। संविधान बचाने वाले जितने ठेकेदार हैं, जितने संगठन हैं, जितने नेता हैं, उनका तो उद्देश्य एक है ना। वो तो एक ही उद्देश्य के लिए काम कर रहे हैं कि संविधान 500 तो है नहीं, कोई संविधान 29 लाख तो है नहीं, संविधान तो एक ही है ना पूरे देश का। और वो बाबा साहब के द्वारा लिखा हुआ है, तुम गला फाड़ फाड़ के उसको चिल्लाते हो, तो उसको बचाने के लिए अलग अलग क्यों हो? वो इतनी अकल नहीं है, इतना समझ नहीं है, इतनी जानकारी नहीं है, तो इसका जवाब कौन लेगा? तो इसे पूछेगा कौन? तो हम ही पूछेंगे भाई, वो तो पूछेंगे नहीं, क्योंकि सारे सारे चोर हैं, सारे के सारे आंखें बंद करके बैठे हुए हैं। कौन किससे कहेगा? अगर वो एक दूसरे से आपस में कहेंगे तो लड़ जाएंगे, कहेंगे तू भी तो संविधान बचा रहा है, तू भी तो संविधान बचाने की रैली लगा रहा है, तू भी तो संविधान बचाने का पदयात्रा निकाल रहा है, तू भी तो संविधान बचाने की संगोष्ठी कर रहा है, तेने भी तो चंदे की पर्ची कटवाई है। इसलिए वो आपस में बात नहीं करेंगे। पर हमें लोगों से बात करनी चाहिए और उनसे भी बात करनी चाहिए कि भाई ये नाटक बंद करो।
ऐसा नहीं हो सकता। कोई लड़का अगर किसी, कोई बच्चा कहीं रो रहा है, कोई औरत रो रही है, किसी के साथ प्रताड़ना हुई है और वहाँ प्रताड़ना होने के बाद में वो रोती है किसी नेता के सामने, तो नेता वहाँ बैठ के फ़ोटो खिंचाता है, उसका फ़ोटो डालता है, उसका वीडियो डालता है कि देखो हमारे सामने कैसे फरियाद। तो उस समय राजा जैसी फीलिंग आती होगी कि औरत हमारे सामने रो रही है, बच्चे हमारे सामने रो रहे हैं, इनके साथ प्रताड़ना हुई है, तो वहाँ राजा जैसी फीलिंग का मजा लेता है आदमी नेता बन के। पर प्रताड़ना बंद क्यों नहीं होती सत्तर साल से? क्या कारण है कि राजा साहब जैसी फीलिंग लेने के बाद भी आप उसका भला नहीं कर सकते? हो नहीं सकता। रोने वाला इस उम्मीद में कि शायद ये कुछ करेगा, उसको और ज़्यादा मायूसी होती है, क्योंकि सरकारें बनी, सरकारें नहीं रो आंसू रो रोक पाई, सारे के सारे लोग सत्ता में बैठे वो नहीं आंसू रोक पाए, इतने सारे एमपी एमएलए बने आरक्षण से वो नहीं रोक पाए, इतनी सारी संगठन बनी वो नहीं रोक पाए, तो आप जनता के आंसू रोकोगे कैसे? पर लोग पूछते नहीं, लोग समझ इस बात को कहते नहीं कि भाई करोगे कैसे, कोई नहीं पूछता। इमोशनल हो जाते हैं उस समय के देखो ये रो रहे हैं, ये हमारे सामने आए हैं, बस आश्वासन देकर निकलते हैं। तो करोगे कैसे इसको कोई नहीं पूछता, पर समण संघ पूछता है कि भाई करोगे कैसे। ये नाभि है, ये सेंटर है जो आपको बताना है, जो लोगों को जगाना है और लोगों से कहना है कि भाई होगा कैसे ये बताओ हमें, करेंगे कैसे ये बताओ हमें, कोई तरीका हो तो बताओ हमें। पर कोई तरीका बताता नहीं, तो तरीका पूछना चाहिए, तो बार बार पूछना चाहिए, तो बार बार बताना चाहिए। तो 24 में आंधी आंधी उड़ेगी पूरी, धूल उड़ेगी पूरी। हर आदमी एमपी एमएलए, सबको पता है कि कहीं कुछ नहीं होने वाला है, बस उनकी दौड़ एमपी एमएलए बनने तक है। बस उनकी दौड़ ये है कि हम रहें, सब उनकी दौड़ ये है कि हमारी बीच की कुर्सी ना चला जाए। ये आदत जो पड़ी हुई है उनको संगठनों का नेतृत्व करने की और बीच की कुर्सी बैठने की और चंदे की और पद की और पोस्ट की और माला की, ये हमारा सत्यानाश कराएगी, पूरा नाश कराएगी हमारा पूरा का पूरा, ये हमें पूरा बर्बाद कर देगी। ये नाभि है, ये जहर भरा हुआ है। इस जहर को जब तक आप फोड़ेंगे नहीं और जब तक आप समाज में बताएंगे नहीं कि ये सेंटर है, यहाँ हमारी मौत छिपी हुई है, क्योंकि मारेगा इसको समाज ही, आप नहीं मार सकते। समण संघ में अभी इतनी ताकत नहीं है कि समण संघ कहे और दस बीस पचास हजार आदमी जाके पूछें, उसमें समय लगेगा। पर लोगों को जगाया जा सकता है, बढ़ाया जा सकता है, जोड़ा जा, जा सकता है, समझाया जा सकता है, उससे कम समय में काम हो जाएगा। सवाल जवाब करना हमारे तीर हैं, सवाल जवाब करना हमारे भाले हैं। हमको सवाल जवाब के बारे में कभी भी चुप नहीं रहना है, खूब दहाड़ना है, खूब बोलना है। आज जो हम पौने छः बजे से बैठे और ग्यारह बजे तक बैठेंगे हम, तो ये जो हम सत्रह घंटे की हमने जो एक्सरसाइज की है, ये इस बात का सबूत है कि बहुत सारे लोग इस लाइन पर चल रहे हैं और इस लाइन को सोच रहे हैं, इस लाइन पर बढ़ रहे हैं।
और अभी ऐसे हजारों लोग हैं जो ऐसे समण संघ को ढूंढ रहे हैं जो बामसेफ के पुराने पैटर्न पर चलता हो, जो साहब Kanshiram जी ने आरंभ किया, जो बुद्ध के पुराने पैटर्न पर चलता हो, जो बाबा साहब के सपनों के अनुसार उनका समता समाज संघ के हिसाब से चलता हो, जो महापुरुषों ने जो कहा कि जिसमें ना राग है ना दोष है, ऐसा काम होना चाहिए, उसके हिसाब से चलता हो, तो वो समण संघ ही है और कोई प्लेटफॉर्म है नहीं। समण संघ इसलिए है कि समण संघ इतना सच्चा और इतना खरा है कि किसी से बात करने में डरता नहीं, किसी के यहाँ जाके बात करने में डरता और कोई यहाँ आ जाए तो उसमें भी वो घबराता नहीं। क्यों नहीं घबराता? क्योंकि हमारे यहाँ कोई मंच, माला, पोस्ट, पद, पैसा कुछ है ही नहीं। हमें किस बात का डर है? आओ, ये तो समण संघ सबका है, ले जाओ समण संघ को जिसको चाहिए। या तो समण संघ में आके मिल जाओ और या समण संघ को अपने में मिला लो, बस यही बात है और कोई बात हमारे पास है नहीं। इसलिए सारे समण संघियों को आज की ताकत का एहसास करना चाहिए। दस हमारे पास में जो गोल्डन नियम हैं, ये हमारे दस हराने वाले हैं, पूरी बुराइयों को हराने वाले दस नियम हैं। इस पे जितना तेजी से आज मैंने यकीन देखा पूरे संघ का और पूरे संघ के कमाल कमाल के एक्सपीरियंस देखे मैंने, ऐसे ऐसे संघियों ने एक्सपीरियंस बताए, उन्होंने यह कहा कि हमने पूरी ज़िंदगी लगा दी पर समण संघ में आके हमको ये मिला जो हम पूरी ज़िंदगी ढूंढ रहे थे। तो ऐसे कितने लोग होंगे जो ढूंढ रहे हैं? तो हमारी पहुंचने की स्पीड कम है। अगर हम असफल होंगे <coughs> तो सिर्फ इस कारण से कि हमने काम कम किया। अगर हमारी असफलता देर से, अगर हमारी सफलता देर से आएगी तो सिर्फ इस कारण से कि हमारी स्पीड कम है, और स्पीड वास्तव में हमारी कम है। स्पीड हमारी इसलिए कम है क्योंकि हमें एक आदत पड़ी हुई है कि हम आज का काम कल करेंगे, कल का काम परसों करेंगे। ये जो आदत हमारी पड़ी हुई है, ये दस मौत के कारणों में से एक कारण है। जो दस मौत के कारण बताए थे बुद्ध ने खोजे थे, उसमें से एक कारण है जिसको बोलते हैं आलस। दस कारण बताए मौत के, उसमें से एक है आलस। आलस नहीं करना है। अगर आलस करेंगे तो फिर मौका नहीं मिलेगा। टाइम जा रहा है, घड़ी टिक टिक कर रही है। हमारा जो इकट्ठे होने का कार्यक्रम है वो हमारी शक्ति है, क्योंकि हम इकट्ठे होते हैं तो हमारे तीर बड़े हो जाते हैं, हमारे भाले बड़े हो जाते हैं, हमारा कॉन्फिडेंस बड़ा हो जाता है, हमारा मनोबल बड़ा हो जाता है, हमारा घर बड़ा हो जाता है, हमारा परिवार बड़ा हो जाता है। हमको इकट्ठा होना बहुत जरूरी है और छोटे दूध मुहे बच्चे से लेके और बूढ़े बुजुर्ग तक होना है। ये हमारा उत्सव है, ये हमारा फेस्टिवल है। हम कोई राजनीतिक भाषण के लिए नहीं इकट्ठे होते, हम कोई व्यक्तिवाद के लिए इकट्ठे नहीं होते, हम कोई नेतागिरी के लिए इकट्ठे नहीं होते। हम भाषण वहाँ दें या ना दें उससे फर्क नहीं पड़ता, वहाँ हम गोल्डन नियम बताएं ना बताएं उससे फर्क नहीं पड़ता, हमारा कितना पैसा खर्च हो जाए हमें इससे फर्क नहीं पड़ता। हमें फर्क इससे पड़ता है कि हमारा परिवार हमारी आंखों के सामने है या नहीं, हम उनसे गले मिले या नहीं मिले, हमारी एनर्जी आपस में ट्रांसफर हुई या नहीं हुई, हमारे अपनी आंखों से अपने परिवार को बढ़ते हुए देखा या नहीं देखा, और हमने कितनी मेहनत की अपने परिवार को बढ़ाने के लिए। अगर हम आलस में आ गए और हम अपना काम दूसरे पर टालते रहे और ये सोच रहे आज नहीं कल कर देंगे, कल नहीं परसों कर देंगे, तो अपनी मौत का कारण हम खुद बनेंगे। दस में से एक कारण है, आप पढ़ लेना, मैंने वीडियो बनाई है, उसमें से बुद्ध ने दस मार बताई हैं, दस मौत के कारण बताए हैं और सच्चे हैं वो बिल्कुल, वो प्राकृतिक हैं, उसमें एक आलस है, तो आलस छोड़ देना है। दशहरा हो चुका है, सारे फेस्टिवल आ रहे हैं, दिवाली और दशहरे के बीच में बीस दिन होते हैं। इस बीस दिन के अंदर कमर कस के काम करना है। कौन सा काम नहीं हुआ? अक्टूबर के अंदर टारगेट था कि हम ढाई हजार लोगों का टिकट काटेंगे और 500 पूरे नहीं हुए, पूरे चार सौ पचासी, चार सौ छियासी टिकट हैं, दस पाँच मेरे पास पड़े हुए हैं। क्यों पड़े हुए हैं? क्योंकि सारे आलस में आ रहे हैं। मैं भी आलस में हूं, ऐसा नहीं है, मैं अपने आप को बता रहा हूं, इसलिए आपको बोल रहा हूं कि हम आलस में आ चुके हैं। दिल्ली का एक ऑफिस खोल लिया है सिर्फ इसी कारण से कि 2011 के लिए हम टिकटिंग ज़्यादा कर सकें और वहाँ डेली फ़ोन कर सकें। तो सभी को अपने सारे काम छोड़ के टिकट का काम करना है। सब अपने परिवार, अपने रिश्तेदार, अपने ये, और ये नहीं सोचना है कि वो आएगा या नहीं आएगा, पता नहीं उसकी ट्रेन मिलेगी नहीं मिलेगी, पहले टिकट बुक कराना है। टिकट बुक कराना है, नाम बाद में दे देना है आपने। अगर वो नहीं आता है तो उसकी जगह कोई और नाम दे दे देना है, पर आपने टिकट बुक कराना है। वहाँ जो कैपेसिटी है वो कम से कम पाँच हज़ार लोगों की कैपेसिटी है जो हमको चाहिए। तो पाँच हज़ार का भी हमारे पास में दस परसेंट है, नब्बे परसेंट काम अभी बाकी है। तो बीस दिन दिवाली के अंदर ना लोगों में एक जेनरस फीलिंग होती है, एक ऐसी फीलिंग होती है कि हमें कुछ करना चाहिए, कुछ देना चाहिए। मौसम बहुत अच्छा होता है और दिवाली भी हमारा ही फेस्टिवल है, क्योंकि बुद्ध का जो पूरा पूरा ज्ञान के प्रकाश था वो सब में फैला जब वो अपने घर गए थे। तो आपको क्या करना है, आपको लोगों को टिकट काटने हैं। दशहरे और दिवाली के बीच में अच्छा मौसम होता है, जिसको आप कहोगे मना नहीं करेगा। इस बीच में अगर हम दिन रात दिन रात काम करें तो जो पुरानी अक्टूबर का हमारा नुकसान हुआ है वो, और जो हमारा सितंबर में नुकसान हुआ है वो, उसको हम 20 दिन के अंदर इसी अक्टूबर में पूरा कर लेंगे। पाँच दिन के अंदर से लेके और जब तक दिवाली आती है, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो हर एक व्यक्ति अपना टारगेट फिक्स कर ले। यहाँ टारगेट बताने के लिए कोई एमएल कंपनी नहीं है कि आपको इतना टारगेट है तो आपको इतना इंसेंटिव मिलेगा, इतना पैसा मिलेगा, इतनी सैलरी मिलेगी। यहाँ तो आपको अपने बच्चे बचाने के लिए काम करना है, आपको अपना परिवार बचाने के लिए काम करना है। आप अपने बच्चे को, अपने परिवार को बचाने के लिए काम कर सकते हैं, समझ में आती है ये बात तो आप दिन रात काम करेंगे, और ये बात समझ में नहीं आती है तो आप बिल्कुल काम नहीं करेंगे। पर काम करना है क्योंकि बच्चे बचाने हैं और हमें अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़नी है। और छोटा सा काम है कि अपने परिवार को बढ़ाना है। ना हम एजिटेट कर एजिटेशन करते हैं, ना हम गवर्नमेंट से कुछ मांगते हैं, ना हम गवर्नमेंट के अगेंस्ट में बोलते हैं, ना हम किसी पार्टी के अगेंस्ट में बोलते हैं, ना हम किसी मंत्री के अगेंस्ट में बोलते हैं, ना हम कोई रिलीजियस के अगेंस्ट में बोलते हैं, ना हम झगड़ा लगाते हैं। हम तो संवैधानिक लोग हैं, सिर्फ हमको इकट्ठा होना है, संविधान भी बच जाएगा, हम भी बच जाएंगे। और ये बात इन सबको समझानी है जो लोग इसको नुकसान पर नुकसान कर रहे हैं कि भाई इकट्ठे हो जाओ।
और चंदा देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, और बात मानेंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, और वोट देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब। ये बातें उनको बतानी है और उनको हरेस करना है, उनको बार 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 ये उनको एहसास दिलाना है कि जो वो कर रहे हैं वो ठीक नहीं है, जब तक इकट्ठे होकर नहीं आते कोई काम ठीक नहीं है। बस इतना सा एहसास अगर उनको करा देंगे, और बहुत सारे लोगों ने चंदा बंद कर दिया और बहुत सारे लोगों ने उनको ये समझाना शुरू कर दिया कि आप इकट्ठे आएँ, यही नाभि है जो फोड़नी है हमें, यही तीर चलाना है हमें। सिर्फ वीडियो बनाना है, सिर्फ पोस्ट बनाना है, सिर्फ बात करनी है और लोगों को इकट्ठा करना है, एकजुट करना है। तो रिश्तेदार से कहो, दोस्त से कहो, पड़ोसी से कहो, किसी से भी कहो, आप अपने टिकटों की संख्या बढ़ा दो। कल से टिकट आ जाने चाहिए। जो जो टिकट काटे अपने अपने रिश्तेदार का जो भी है वो यहाँ पोर्टल पे बताए। डेली यहाँ पंद्रह बीस मिनट बताएं कि किसके इतने कितने टिकट कटे हैं। दिवाली तक हम पिछले भी भरपाई कर लेंगे और ये काम हमें करना ही है, चाहे हंस के करें, चाहे रो के करें, चाहे जी के करें, चाहे मर के करें, पर ये करना है। क्योंकि टारगेट जिनके बड़े नहीं होते, उद्देश्य जिनके बड़े नहीं होते, उनकी अचीवमेंट बहुत छोटी होती है। अभी पाँच हज़ार का टारगेट है, पर अगला जो टारगेट है वो साठ हज़ार का है। यहाँ जो एक स्टेडियम है, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम है, वो आज तक समणों ने वहाँ पैर नहीं रखा। किसी भी समण ने, चाहे वो राजनीतिक पार्टी हो, चाहे वो किसी धार्मिक लोगों का हो, चाहे वो सरकारी कर्मचारियों का हो, चाहे वो सामाजिक लो, लोगों का हो, कोई भी आदमी साठ बासठ हज़ार की उसकी कैपेसिटी है, बासठ हज़ार लोगों से वो कभी उसमें कदम नहीं रखा। पर समण संघ रखेगा उसमें कदम, क्योंकि समण संघ रखेगा और तब रखेगा जब साठ बासठ हज़ार की मेंबरशिप उसकी जेब में होगी, तब रखेगा, ऐसे नहीं रखेगा। इसलिए पाँच हज़ार का टारगेट पूरा करना बहुत छोटा सा काम है साठ और बासठ के हिसाब से। अगला कदम हम बड़ा रखेंगे, अपना ऑब्जेक्ट हमेशा हम ऊंचा रखेंगे हिमालय की तरह और उस पर चढ़ेंगे भी, क्योंकि जिनके उद्देश्य छोटे हैं उनको प्राप्त क्या होना है। हमारा 120 करोड़ लोगों का फैमिली है, अगर हम अपने उद्देश्य छोटे छोटे रखेंगे तो क्या जीतेंगे और क्या खाक करेंगे। और हम ही ये हैं जो बिना लालच के काम कर रहे हैं पूरे भारत में। इसलिए यहाँ जो बातचीत हुई थी उसमें एक बात निकल के आई थी कि हमारा काम नीरस है। हमारा काम नीरस हो सकता है पर हमारा मजबूत काम है। थोड़ा सा हमें टाइम लगेगा, पर हम जब चढ़ेंगे तो दूर दूर तक दिखाई देंगे। और संघ जब ऊपर चढ़ता है तो सूरज से भी ज़्यादा तेज चमकता है, ये संघों की खासियत होती है। बस थोड़ा सा कष्ट है कि आप दिन रात दिन रात सब कुछ भूल के टिकटिंग करिए और पाँच हज़ार का टारगेट हो सके तो ये जो इसमें नवंबर आ रहा है, इस नवंबर में ही पूरा कर दीजिए। और दिवाली तक अगर हो जाए तो वेल एंड गुड है, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि हमें फिर आगे बासठ हज़ार के टारगेट पर काम करना है। अगर ये टारगेट हमारा फेल हो गया तो हमारे सबके मनोबल गिर जाएंगे और फिर हम बासठ हज़ार के टारगेट पर छू नहीं सकते। और अगर हम बासठ हज़ार के टारगेट पर नहीं छू पाए तो देश में समण संघ को स्थापित करने में सौ साल लगेंगे फिर हमको।
क्योंकि लोगों का भरोसा नहीं आ पाएगा। लोगों का भरोसा आता है बड़े परिवार से। आज हम इतने बड़े परिवार में इकट्ठे हो गए तो भरोसा बढ़ रहा है। यही परिवार जब ज़्यादा होगा तो भरोसा ज़्यादा बढ़ेगा। इसलिए जिन लोगों ने अपना जीवन समण संघ को समर्पित कर दिया है वो लग जाएं दिन रात। जिन्होंने आधा समर्पित किया है अभी तक वो आधे लग जाएं, और जिन्होंने अगर थोड़ा ही समर्पित किया है तो वो कम से कम अपने, अपने परिवार के टिकट कटा लें और दिन रात दिन रात ये काम करें। साढ़े तीन सौ रुपये की सब्जी आती है तीन टाइम की आजकल। साढ़े तीन सौ रुपये संघ को एक व्यक्ति देगा तो वो कोई बहुत बड़ी रकम नहीं है। उसका खुद का खर्चा है जो वहाँ रहने का, बैठने का, खाने का, उसका टीवी का, कैमरे का, लाइट का, साउंड का और दुनिया भर की अगड़न झगड़न, सिक्योरिटी विक्योरिटी, ये सब इन, इन सब का है। वो मिनिमम ही लिया जाता है, मैक्सिमम ज़्यादा नहीं लिया जाता, और वो भी हिसाब बताया जाता है। इसलिए कोई ज़्यादा नहीं है। दिवाली से पहले, दिवाली मनाने से पहले आप अपना टिकट काटिए, अपने रिश्तेदारों को काटिए। अच्छा मौसम होता है, कटेगा, मेरी गारंटी है कि आप इसको दिवाली तक सबको पूरा कर लेंगे। और आज सबने विजयदशमी पे बहुत बड़ा एक आदर्श स्थापित किया। पूरे दिन मीटिंग चली, अच्छे अच्छे फन्ने खाए हैं जिनकी मीटिंग में दो घंटे मीटिंग नहीं चलती, और सुबह पौने छः बजे से लेके आपने ग्यारह बजे तक ये मीटिंग चला रहे हैं आज। ये एक चमत्कार से कम नहीं है। हमारे लोगों में बड़ी बड़ी मैंने मीटिंग देखी है, उनके चालीस मेंबर नहीं होते, और यहाँ पचास मेंबर और चालीस मेंबर से कम बिल्कुल जब सारे थक गए तब भी नहीं हुए। और अब जब अंतिम हो रहा है तो यहाँ पे दो सौ सत्तर और दो सौ अस्सी और दो सौ नब्बे क्या बोलते मेंबर आ गए। ये हमारी ताकत और ये हमारा प्यार और ये हमारा परिवार है जो हमें जोड़ता है कि हम थके हुए भी मन शरीर से थक जाते हैं पर मन से नहीं थकते। हमको ना थकना है ना रुकना है, जिद्द जुड़ने की है, जुड़ेंगे और जीतेंगे। और ताल कटोरा स्टेडियम में इस बार बहुत अच्छा भव्य, बहुत पारिवारिक मिलन होगा हमारा और बहुत एनर्जी उसमें जनरेट होगी। इतना खून बढ़ेगा, इतना खून बढ़ेगा कि वो हमें जवाहरलाल नेहरू के बासठ हज़ार के स्टेडियम की पूरी ताकत देगा। उसके बाद फिर हम रुकेंगे नहीं, फिर हमारे कष्ट दूर होने ऑटोमेटिक शुरू हो जाएंगे, क्योंकि जिनका जनबल होता है उनके सारे दुख दर्द अपने आप दूर हो जाते हैं। ये प्राकृतिक नियम है। उनको कटोरा लेके मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। लोग अपने आप खुशामद करने आते हैं कि हमसे कुछ ले लो और हमारी जान को बख्श दो। ये प्राकृतिक नियम है, ये संघ के नियम है। मेरी बात से, मेरे इस वक्तव्य से अगर किसी को कोई हानि लगी हो तो मैं संघ से माफ़ी मांगता हूँ, उससे माफ़ी मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। समण संघ दशहरा मुबारक हो, मंगल कामनाएं। जय भीम, नमो बुद्धाय।
बहुत बहुत साधुवाद सर, बहुत बहुत साधुवाद।
बहुत बहुत साधुवाद बहुत बहुत साधुवाद।
शानदार कॉन्सेप्ट।
बहुत
बहुत बहुत साधुवाद सर, बहुत बहुत साधुवाद।
शानदार कॉन्सेप्ट।
बहुत साधुवाद।
बहुत बहुत साधुवाद साधुवाद।
मेरा फोन
हाँ।
बहुत
बहुत बहुत साधुवाद साधुवाद।
बहुत
बहुत बहुत साधुवाद साधुवाद।